Adipurush Movie को लेकर बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी स्टार्ट हो गई थी जब से इसका टीजर रिलीज हुआ था। एक तो इसकी हाइप क्रिएट की गई थी, 600 करोड़ के ऊपर ये मूवी बन रही है, भाई लोग देखना चाहेंगे ना 600 करोड़ में क्या बना है। और एक लाइन में कहूँ, इन्होंने 600 करोड़ में कचरा ही बनाया, वाकई में कचरा बनाया इन्होंने 600 करोड़ में। टीजर में जिस तरीके से हमें देखने को मिलता है कंट्रोवर्सी, वो कंट्रोवर्सी देखो Bollywood बहुत अच्छे से जानता है, भले ही ओम राउत अपने आप को कितना ही बड़ा कुछ सनातनी या फिर एक राष्ट्रवादी दिखाने की कोशिश करता हूँ, वाकई में ये इंसान जो है मैं इसको कहूँगा कि ढोंगी हिंदू ही है, जो हिंदू सेंटिमेंट को आहत करके पैसे कमाने की एक ट्रिक बहुत अच्छे से जानता है। तो यहाँ पर जब इस मूवी का टीजर रिलीज होता है, टीजर के अंदर रावण का जो लुक दिखाया जाता है, स्पाइकी लुक जो है इसमें देखने को मिलता है, हनुमान जी को मौलवी के तरीके से दिखाया जाना, या फिर इस मूवी में आप सीन ऐसा देखते हैं कि वो हॉलीवुड से कॉपी है, मतलब इतना सब चीज़ें होने के बाद भी ये इंसान जो है इसको टीजर से समझ नहीं आया था कि यार मूवी कैसे पिटने वाली है, फिर भी मूवी रिलीज़ हो जाती है। क्या है, मूवी जब रिलीज़ होती है तो बहुत सारे मीम जो है, मीम क्या कहूँगा कि बहुत सारी न्यूज़ जो है वो ट्विटर के ऊपर वायरल होने लगती है कि कैसे इस मूवी के अंदर हिंदू सेंटिमेंट को आहत किया गया, और वाकई में बहुत ज़्यादा आहत किया गया है। इन जो ओम राउत है, जो करता धरता है इस मूवी का, मैं कहूँगा कि यार इस इंसान को बहुत अच्छे से पता है कि हिंदुओं का कैसे यूज़ किया जाए, हिंदू जो धर्म है उसका कैसे यूज़ किया जाए अपने पैसे कमाने के लिए। मैं तो इस इंसान को ऐसा ही कहूँगा कि अगर तुझे अपने हिंदू होने पर इतनी ही शर्म आती है तो भाई साहब वो हिंदू धर्म छोड़ देना, तुझे किसने ज़बरदस्ती यहाँ पे रख रखा है और तुझे कितने किसने हक दे दिया कि ये जो स्वतंत्रता तुम कहते हो कि आर्ट एंड लिटरेचर की जो हमें स्वतंत्रता है हम कुछ भी दिखा सकते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं होता कि हिंदू को जाकर या हिंदू धर्म को जाकर अब तुम आहत कर सको। ये किसने हक तुम्हें दे दिया? अगर तुझे पसंद नहीं है पुरानी जो रामायण है जिसके अंदर बहुत सुंदर तरीके से वार्तालाप, जो भाइयों का मिलाप है, जो जिसमें दिखाया जाता है, वो अगर वो बिल्कुल पसंद नहीं है, तुझे लगता है कि वो बहुत पुरानी हो गई है और तुझे अपने परिवार को नई चीज़ दिखानी है, तो अपने परिवार को दिखाना, पूरे पब्लिक में करने की क्या ज़रूरत है? तुझे लगता है कि तुझे अपने परिवार को वो टपोरी लैंग्वेज सिखाने की ज़रूरत है, तो अपने परिवार तक ही वो सीमित रखना, पब्लिक में क्यों लेके आ रहा है? और ये सारा करता धरता ये ओम राउत ही है जिसने ऐसा कचरा बना के हमारे हमारे सामने पेश कर दिया है। पूरी मूवी तीन घंटे की मूवी है और तीन घंटे में आप लोगों को कहीं पर भी ऐसा नहीं लगेगा कि ये रामायण के ऊपर आधारित है, ऐसा फील आएगा कि ये रामायण का मजाक बनाया जा रहा है। पूरी मूवी में कहीं पर भी डायलॉग नहीं है, जो थोड़े बहुत डायलॉग हैं मनोज मुंतशिर के द्वारा लिखे गए उनके ऊपर भी हम आएंगे। उसमें सिर्फ और सिर्फ स्लो मोशन ही देखने को भी मिल रही है, स्लो मोशन में सब चीज़ें चल रही है, डायलॉग तो कहीं है ही नहीं। अब इतने अहम किरदार हम या अहम सीन जो है जो रामायण के हमने देखे हुए हैं, उसमें जो वार्तालाप होती है, आप देखिए रामानंद सागर जी की रामायण आप देखिए जिस तरीके से वार्तालाप होती है, कैसे वो वार्तालाप करते हैं आपस में एक दूसरे के, जो आप यार मेरे पास वो शब्द नहीं है वो बताने के लिए वो कितने ज़्यादा सुंदर हैं जब आप उसको देखते हैं। लेकिन इस मूवी में एक तरीके से गाली देने का मन करता है, जैसे इन्होंने भाषा की मर्यादा का कोई भी ध्यान नहीं रखा, ऐसी मेरी फीलिंग हो, मेरे अंदर से ऐसा आ रहा है कि यार मैं भी कोई भाषा का मर्यादा का ध्यान ना रखूं, क्योंकि ये लोग डिजर्व करते हैं। और वाकई में लोग जब मूवी देखकर बाहर निकल रहे हैं गाली ही दे रहे हैं लोगों को जो ये डिजर्व करते हैं। हनुमान जी जब माता सीता से मिलने जाते हैं, राम जी की जो अंगूठी लेकर वो जाते हैं, तो वहां पर दंडासुर आता है, तो वो कहता है कि ये तेरी बुआ का बगीचा है जो ऐसे टहल रहा है। ऐसी लैंग्वेज इसमें अंदर यूज़ की गई है। इसके अलावा इसमें बहुत सारे सीन, जैसे कि रावण का जो पुत्र है वो हनुमान की पूंछ में आग लगाते हुए कहते हैं जली ना, जिसकी जलती है उसी को पता चलता है। जब हनुमान जी कहते हैं अरे कपड़ा तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का, आग तेरे बाप की, जलेगी भी तेरे बाप की, ये मनोज मुंतशिर के द्वारा लिखे हुए डायलॉग है। मनोज मुंतशिर अपनी सफाई में ये कहते हैं अरे आज की जनरेशन नहीं है, वो पुरानी जो रामानंद सागर जी की जो रामायण है, जिस तरीके के उसके अंदर डायलॉग हैं, वार्तालाप है, उसको वो समझ नहीं पाएंगे ना। मतलब कहने का मतलब उनका यही बनता है ना कि वो पुराने हो गए हैं, आज की डेट में वो वैलिड नहीं है, तो लोगों को नई चीज़ें चाहिए थी, सिंपल वे में समझाना था, सिंपल वे में समझाना है तो हमने थोड़ी टपोरी लैंग्वेज यूज़ कर ली। अरे भाई साहब टपोरी क्यों, आज की डेट में तो लोग जो माँ बहन की गालियाँ हैं वो बड़े ही कॉमन तरीके से दे रहे हैं, तो वो भी डाल देते ना, कह देते कि यार माँ बहन की गाली जो है वो आज की डेट में कॉमन हो गई है, तो हमने भी वो चीज़ डाल दी इसके अंदर। भाई साहब कोई तर्क हुआ उस बात का? इसके अलावा वो कहते हैं कि कई साधु संत जो है मैंने देखा है कि इस तरीके की बात कर रहे हैं, तो मैंने तो उनसे इंस्पायर होकर इस तरीके का डायलॉग इसके अंदर डाल दिया। भाई जब वो साधु संत है, वो अपने मुख से ऐसी बात कर रहे हैं, हनुमान जी के मुख से थोड़ा ना आ रहा है, तुम तो हनुमान जी के मुख से वो सब चीजें डुलवा रहे हो यार। एक भाषा की मर्यादा होती है वाकई में, जो इन लोगों के पास बिल्कुल भी नहीं है। ये टपोरी लोग हैं, टपोरी ही भाषा इन्होंने यूज की है। ये मूर्ख मानुस में यार सच कहूँ ना, वाकई में मैंने अब तक जितना भी मैंने वीडियो बनाई है, मैंने रेयरली कोई ऐसी मूवी होगी जिसमें मैंने कोई गाली दी होगी, और ये वो मूवी है जिसके अंदर मेरे को गाली देने का मन कर रहा है इन इन कचरा लोगों के लिए जो इन्होंने ऐसी मूवी बनाई है। वाकई में आपको पूरी मूवी देखोगे ना तो रामायण पर आधारित तो बिल्कुल भी नहीं है, रामायण का मजाक ही बना रहे हैं ये लोग। पैसे बनाने के लिए कैसे हिंदू सेंटिमेंट का यूज किया जाए। फिर आप ये पूरी मूवी देखकर जब बाहर निकलेंगे थोड़ा बहुत विचार करना कि इनकी क्या इंटेंशन रही होगी, क्या इनको इतनी भी अकल नहीं है, इन्होंने क्या बनाया है। बिल्कुल वाकई में इन्होंने अपना जो दिमाग वो बेच खाया गया। सोचिए जरा, इसके ऊपर विचार करिए, जब आप मूवी देखकर बाहर निकलेंगे इसके ऊपर थोड़ा बहुत सोचिए इन्होंने किस तरीके से क्या इंटेंशन रखी होगी इस मूवी में। अगर इनको अच्छी बनानी होती तो वाकई में दिल से काम कर रहे होते। आप प्रणाम देखिए, एक हनुमान, जो हनुमान जी है वो माता सीता को प्रणाम कैसे करते हैं, ऐसे जो वेस्टर्न कल्चर की चीजें चल रही हैं। आप मूवी देखिए, मैं एक गॉड ऑफ वॉर गेम है प्ले स्टेशन 5 के ऊपर, मुझे कहीं ना कहीं वो फीलिंग आ रही थी गॉड ऑफ वॉर वाली चीजें इसके अंदर डाल रखी हैं। यूरोपियन कल्चर इन्होंने चक रखा है इसके अंदर।
तो कहीं से भी दिल से बनाई हुई रामायण तो है नहीं, रामायण तो मैं कहूंगा ही नहीं, रामायण है भी नहीं। जब ये जो लोग हैं इन सब इंटरव्यू लिया गया था मूवी से पहले, मूवी रिलीज होने से पहले, कह रहे थे कि रामायण के ऊपर आधारित, बिल्कुल रामायण ही है ये मूवी, एक एक चीज जो है वो रामायण से इंस्पायर है। इसमें रामायण इंस्पायर क्या, रामायण की ही चीजें डाली गई हैं। जब ये रिलीज हो जाती है लोग इनको गालियां देने शुरू करते हैं जो डिजर्व करते हैं, तब बोलते हैं हमने तो नाम इसका Adipurush रखा है, रामायण के ऊपर आधारित नहीं है तो उससे इंस्पायर है, तो उसमें अलग हो सकता है ना। तब अपने आप को डिफेंड करने के लिए ये आते हैं। मनोज मुंतशिर तो अलग ही लेवल का नशा फूंक कर बैठा है ये इंसान। रावण एक ब्राह्मण जो इस मूवी में दिखाया गया है कि वो अपने हाथ से मांस खिला रहा है, वाह, ये इनकी नए तरीके की रामायण है। हनुमान जी माता सीता को प्रणाम ऐसे कर रहे हैं, जो आप एक जापानीज एनिमे है जिसमें the legend of Rama करके एक है, मैंने वो देखी है जब मैं बचपन में मैंने उस मूवी को देखा था। बहुत सुंदर उसके गीत हैं, आप सुनिए, आप देखिए जिस तरीके के उन्होंने जापानीज एडेप्टेशन देखिए आप कैसे उन्होंने इतनी सुंदर बनाई। और एक हमारे जो लोग हैं भारत में जो रह लोग हैं, जो खुद हिंदू अपने आप को बताते हैं, मैं तो एक तरीके से इनको ढोंगी हिंदू ही कहूँगा, उन्होंने रामायण का कैसे चित्रण किया है, मुझे हैरानी होती है इस बात पर। रावण का पुत्र जो एक टैटू की दुकान लग रहा है इस मूवी में, जो ये कह रहे हैं कि नई तरीके की रामायण है। इसके अलावा बहुत सारे डायलॉग इसके अंदर ऐसे हैं जो आप सुनेंगे, एक जो बोला जाता है ये तो मेरा एक नाग था, एक मेरे पास तो बहुत सारा सांस सांपों का पिटोरा है, मेरे एक नाग ने तुम्हारे शेष नाग को लंबा कर दिया, ऐसे ऐसे वाहियात डायलॉग इन्होंने डाल रखे हैं। लंका जो सोने की हुआ करती थी उसको एकदम डार्क दिखा दिया गया, रावण को फैक्ट्री में काम करते हुए दिखा दिया गया, श्री राम को जीसस के रूप में दिखा दिया गया। माता सीता की अगर मैं बात करूं तो जिस तरीके का किरदार निभाया गया है, वाकई में Kriti Sanon कहीं से भी एक परसेंट भी, एक परसेंट भी वो माता सीता नहीं लग रही। उनका एक्सप्रेशन, उनका लुक कहीं से भी नहीं लग रहा यार, घिन आ रही थी उस उसको देखते हुए यार। परफॉर्मेंस के मामले में जीरो है जीरो, चाहे वो Prabhas खुद ना हो, श्री राम के किरदार में बिल्कुल भी नहीं लग रहे थे। अरे यार वो एक आलस उसके मुंह पे यार, मैं सच कहूँ ना, मैं बहुत कंट्रोल करके बैठा हूँ इन जैसों को मैं आप या तुम कह के, तू भी कहीं कहीं के निकल रहा है मुझसे, वरना गाली निकलनी थी इनके लिए। तो 600 करोड़ लगा दिए इस वाहियात कचरा को बनाने में इन लोगों ने, जो कहीं से भी लगते हैं 600 करोड़ क्या। सेंसर बोर्ड ने मुझे समझ नहीं आ रही किस बिहाफ पे इसको पास कर दिया, क्या उनको लगा नहीं ये कचरा क्या बना के रख दिया इन लोगों ने और कैसे हिंदू सेंटिमेंट को प्रभावित करने वाला है। हाँ, मनोज मुंतशिर अपने बाद में अपने सिक्योरिटी के लिए, भाई साहब मुझे खतरा हो सकता है, मुझे सिक्योरिटी दीजिए, ऐसे ट्वीट करते फिर उनको मिल भी रही है, उसको उस इंसान को मिल भी रही है। क्यों भाई, तूने तो अच्छा बनाया ना, अब डर किस बात का है, तो क्यों बोल रहा है यार मुझे सिक्योरिटी चाहिए, खुल घूम, खुला घूमना वहां पे जाके पब्लिक में, सामना कर ले पब्लिक का, फिर इतनी फट क्यों रही है फिर उसके बाद, अब फटती घूम रही है सबकी, अब बोल रहे हो कि यार लोग गुस्सा हो गए, हमने तो बहुत अच्छी चीज बनाई थी, तो अच्छी चीज बनाई थी, अपने कॉन्फिडेंस पे रहो ना, अपने आप पे रहो, अपने आप पे यकीन रखो, आ जाओ पब्लिक में मिलने के लिए कि भाई हम आ गए, हमसे मिलो, हमसे बात करो, पब्लिक बता लेगी तुमको क्या तुमने अच्छा, तुमने नहीं, क्या तुम लोगों ने।
क्या तुम जैसे वाहियात लोगों ने इसको अच्छा बनाया है या बुरा बनाया है? तो मेरी तरफ से तो देखा यार, ये कोई स्टार वार के लायक है नहीं, ये घटिया चीज़ है। रामायण तो मैं इसको बिल्कुल भी नहीं कहूँगा, कहीं से भी रामायण ये नहीं है, इतनी वाहियात कचरा बनाई है। श्री राम भगवान का, माता सीता का, या फिर हर चीज़ का इन्होंने मजाक बनाने के अपने इंटेंशन से इस इस चीज़ कचरे को बनाया है इन लोगों ने। तो मैं तो कहूँगा आप लोग बिल्कुल भी देखने की ज़रूरत है नहीं। और बहुत हुआ यार इन लोगों का, इस Bollywood का ये जो प्रोपागेंडा फैलाते हैं हिंदू सेंटिमेंट को हाथ करना, बहुत हो गया यार, अब नहीं सहा जाता इन लोगों को, बिल्कुल भी नहीं सहा जाता। खैर कोई ज़रूरत नहीं यार इस वाहियात कचरे को देखने की। और जो देखने गए हैं तो मैं तो यही कहूँगा यार, लोगों को बताओ कि क्या देखने जा रहे हो, क्यों अपने पैसे वेस्ट कर रहे हो इतना ज़्यादा। इन्होंने ये ट्विटर के ऊपर डाल रहे हैं ना, हमने 340 करोड़ कमा लिए हैं, देखिए इतनी ज़्यादा हाइप हो गई है। तो तुम लोगों ने नहीं कमाए हैं, तुमने भगवान के नाम पे ठगा है इन लोगों को, वाकई में ठगा है। शर्म है? कोई शर्म नहीं है, चुल्लू भर पानी में डूब मरो यार तुम लोग तो। बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।